नमस्कार, Bharat TV में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कविता उपाध्याय। हमारे साथ में हैं अवधेश कुमार चौबे जी। ये Aam Aadmi party ward number thirty E Shahdara विधानसभा के अध्यक्ष हैं। ऐसे में सर, क्योंकि लॉकडाउन की स्थिति ऐसी बनती जा रही है कि शायद दिल्ली में दोबारा लॉकडाउन हो जाए, क्योंकि कोरोना ने, महामारी ने बहुत ज़्यादा प्रकोप अपना फैला लिया है, अपना जाल फैला लिया है। ऐसे में हाल ही में केजरीवाल जी मिलकर आए हैं गृह मंत्री जी से। क्या आश्वासन और क्या मीटिंग का पर्पस सर लगता है कि हमारे आम आदमी पार्टी के जो वरिष्ठ हमारे मुख्यमंत्री जी हैं वो मिले हैं?
दिल्ली की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है इस समय।
सर थोड़ा मास्क नीचे कर लें।
एक्चुअल में पोजीशन क्या है कि उत्तर प्रदेश, हरियाणा जो पास का सटा हुआ एरिया है, तो उसमें आप देखेंगे कोई भी ये सोचता है, जब बीमार होता है तो ये सोचता है कि मैं दिल्ली चलूं, और वो दिल्ली आने की कोशिश करता है।
जी। जी।
तो ऐसी पोजीशन में बाहर के सारे पेशेंट जिसकी जहाँ पहुँच होती वहीं तक जाता है। तो ज़्यादातर लोग हमारे जो शाहदरा एरिया में हैं, यूपी के, यहाँ आ रहे हैं, सब जगह चारों तरफ आ रहे हैं, और दिल्ली में भी बाज़ारों में देख रहे हैं जैसा कि माहौल है।
जी।
तो कोरोना ज़बरदस्त तरीके से फैल रहा है। इसमें सबसे बड़ी जो चीज़ है कि हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर पा रहे हैं बाज़ार में। इसलिए मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरे क्षेत्र के लोगों से ये निवेदन करना चाहूँगा कि वे फजूल में घर से बाहर ना निकलें। ज़रूरत है, ज़रूरत के हिसाब से निकलें, बाज़ार जाएं, लेकिन उतना ही कोशिश करें ताकि जो है सोशल डिस्टेंसिंग बना रहे। दूसरी चीज़, किसी भी चीज़ को हाथ ना लगाएं कहीं भी। आप हाथ लगाएं तो सैनिटाइज करें प्रॉपरली, जो है मास्क लगा के रखें हर हालत में, चाहे कुछ भी हो जाए। वो घर से बाहर निकलने का मतलब मास्क लगा के रखना है। तो हम इन पालनों, इनका पालन नहीं कर पा रहे हैं प्रॉपरली जो है।
जी।
पूरी पब्लिक हम देख रहे हैं, मास्क तो लगा लिया और मास्क लगा के जैसे मैंने अब मास्क नीचे किया हुआ है, ये गलत है।
जी।
तो मास्क प्रॉपर नाक को ढकना है उसमें।
जी, जी।
नाक ढकने से क्या है, आस पड़ोस में किसी ने छींक दिया, कहीं से कोई वायरस है तो उसमें दिक्कत हो जाती है। तो पालन ना करने की वजह से जो है प्रॉपरली ये पोजीशन आ रही है अब कि हो सकता है कि जो बड़े मार्केट हैं जिनमें भीड़ बहुत ज़्यादा है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर पा रहे हैं, तो उनमें हो सकता है हमारे माननीय मुख्यमंत्री केजरीवाल जी बहुत चिंतित हैं इस समय। उन्होंने केंद्र सरकार को पत्र लिखा है, मिलके भी आए हैं कि हमें परमिशन दो ताकि जो है हम उन मार्केटों में लॉकडाउन लगा सकें जिनमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा है।
जी। जी, बिल्कुल सही बात है। अवधेश जी, हमारे झिलमिल कॉलोनी वार्ड की बात करें, आपका अपना वार्ड है, ऐसे में क्योंकि बहुत ज़्यादा मार्केट में, यहाँ की भी मार्केट चाहे छोटी है या बड़ी है, गलियों में बहुत भीड़ दिखाई देती है, सोशल डिस्टेंस डिस्टेंसिंग का आप जिस जैसे कि जिक्र कर रहे हैं, पालन होता दिखता नहीं है। क्या लगता है सर, अगर लॉकडाउन की स्थिति दोबारा ऑड इवन के हिसाब से होगी या प्रॉपर लॉकडाउन हो सकता है, या फिर ये सिर्फ अभी चर्चा का विषय है?
देखिए, ऑड इवन तो पॉल्यूशन के लिए लगाया जाता है कि पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए गाड़ी कम चलेंगी तो ऑड इवन लगेगा।
जी। सर, जो दुकानों का ऑड इवन, यानी कि एक दिन ये दुकान खुलेगी, अगले दिन वो, जो सिस्टम अभी हाल ही में हुआ था।
निश्चित तौर पे ये ऐसा सिस्टम होना चाहिए ताकि जो है इस में भीड़ कम होगी, लेकिन मार्केट वाले आपस में कोऑर्डिनेशन कर नहीं पा रहे हैं इसको।
जी।
ये मार्केट वालों को देखना है कि वो अपने मार्केट में जहाँ पे दुकानें हैं वो अपनी एसोसिएशन के साथ मिल कर के लोगों से बात करें कि एक दुकान बंद रखें, एक दुकान खोलें, एक दुकान बंद रखें, एक दुकान खोलें आपस में, तो हो सकता है कि हो जाए। हम लोग मार्केट वालों से बात कर रहे हैं, लगातार उनसे संपर्क में हैं कि इसमें इस दिशा में कुछ करिए आप लोग जो है, ताकि जो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन है हम वो कर सकें।
जी। जी। अवधेश साहब, हमारे जो ईस्ट दिल्ली में दो बहुत बड़े हॉस्पिटल हैं जो कोरोना के कर दिए गए हैं, जीटीबी है या फिर संजय गांधी राजीव गांधी हॉस्पिटल है। ऐसे में सर बहुत ज़्यादा वहाँ फैसिलिटीज़ मिलती दिख नहीं रही हैं। लोग अभी हाल ही में कुछ पेशेंट्स वहाँ से भाग भागे हैं, ऐसी कुछ खबरें भी आई हैं सामने। क्या लगता है सर, क्या कारण है कि लोगों में डर हो गया है या वो व्यवस्था प्रॉपर मिल नहीं पा रही है लोगों को?
देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये कि जैसा कि सबको मालूम है कि कोरोना की कोई दवाई नहीं है।
जी।
कोरोना के लिए इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हम उसको कोशिश करते हैं ताकि काढ़ा पिलाया जाए, गर्म पानी पिलाया जाए, और कोई ख़ास चीज़ नहीं है, कोई बुखार हो रहा है तो मेडिसिन दी जाए।
जी।
पेशेंट अस्सी परसेंट पेशेंट तो डैमेज हो जाता है, उसे कोरोना हो गया।
जी, सही कह रहे हैं।
कोरोना से लड़ने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपका कहना बिल्कुल ठीक है।
यानी मानसिक तौर पे वो दुखी हो जाता है, परेशान हो जाता है सर।
देखिए, हमारे बहुत से दोस्त हुए हैं जिनको पुरानी बीमारियां हैं, वो तो हालत ख़राब है।
जी।
देखिए, डॉक्टर भी डर रहा है इस समय।
जी।
आपने देखा बहुत से डॉक्टरों की डेथ भी हुई है, बहुत से नर्सों की डेथ हुई है। तो ऐसे पोजीशन में जो है ना, डॉक्टर भी बेचारा क्या करे, डॉक्टर भी डरता है। लेकिन ये बात बिल्कुल ठीक है कि आदमी को ये महसूस होता है कि हमारे पास तो कोई आ नहीं रहा है। कोरोना के टाइम पे ज़्यादा प्रॉपरली उन पेशेंटों को ज़्यादा देखभाल होती है जिनकी पोजीशन ज़्यादा ख़राब है।
जी।
तो जिनकी ज़्यादा ख़राब है उनकी देखभाल में लगे रहते हैं।
जी।
तो यहाँ भी जो है आदमी को ऐसा लगता है कि यार मैं तो खाली पड़ा हूँ, यहाँ कोई दवाई दे ही नहीं रहा है, कोई देख ही नहीं रहा है, तो निश्चित तौर पे आदमी परेशान होता है।
बिल्कुल।
और कोई परेशान
बिल्कुल। चौबे साहब, एक चलते चलते ये सवाल है कि ऐप जो हमारे केजरीवाल जी ने निकाला है कि ऐप के थ्रू आपको बेड की सिचुएशंस पता चल जाएंगी, कितने खाली, कौन से हॉस्पिटल में खाली। लेकिन सर कुछ ऐसे भी आंकड़े आए हैं जहां ऐप तो दिखाता है दरवाजे पर कि हाँ बेड्स हैं, लेकिन अंदर पता चलता है जी बेड नहीं है। तो ऐसे में सर क्या लगता है, इस पे चर्चा भी चल रही है, केजरीवाल जी कर रहे हैं।
देखिए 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 दिल्ली की सिचुएशन आप टीवी भी देखते हैं, दिल्ली की सिचुएशन ये है कि हर घंटे में चार मौतें हो रही हैं, हर घंटे में चार मिनट पंद्रह मिनट में।
जी। बिल्कुल।
तो इसी तरीके से पेशेंटों का आवक जावक है। इधर अपडेट होते अपडेट होने में टाइम लगता है, बेड की पोजीशन अपडेट होने में टाइम लगता है, उससे पहले बेड भर जाता है।
जी। सही कह रहे हैं आप।
तो करा क्या जाए, जब पेशेंट पहुंचता है वहाँ पे तो पता चला बेड ही नहीं है।
जी।
और ये पूरी दिल्ली की पोजीशन है, प्राइवेट हॉस्पिटलों की भी ये पोजीशन है कि प्राइवेट हॉस्पिटलों में भी बेड नहीं है। हर हॉस्पिटल ने कोरोना वार्ड रखा हुआ है, ऐसा कोई हॉस्पिटल नहीं है जिसमें कोरोना वार्ड नहीं है।
जी।
हर हॉस्पिटल में, चाहे वो प्राइवेट है या सरकारी है, तो प्राइवेट वार्ड हॉस्पिटलों में भी कहीं पे भी जगह नहीं है। ये हालत है इस समय।
अवधेश साहब, छठ पूजा का फेस्टिवल तीन दिन चलता है, आज से शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है कि सार्वजनिक स्थानों पर तो आप नहीं कर सकते छठ पूजा। सर किस तरीके से आप लोगों से अपील करेंगे, कैसे छठ पूजा को मनाएं और कैसे शुभकामनाएं देंगे सर?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये महापर्व है छठ पूजा का, जिसमें सूर्य भगवान की पूजा करती हैं, अर्घ देती हैं।
जी।
तो मैं इस छठ पूजा के शुभ अवसर पर आपके चैनल के माध्यम से शुभकामनाएं देना चाहता हूं और बधाई देना चाहता हूं लोगों को। और एक निवेदन करना चाहता हूं कि छठ पूजा हमने भगवान की पूजा करना है, तो आप अपने छत पे जाके, जैसा कि अभी अभी आ, आ, हमने देखा कि चैनल के माध्यम से कि हाई कोर्ट ने सार्वजनिक जगह पर रोक लगाई है, तो उसका हमने पालन करना है।
जी।
जब भी कोई ऐसी स्थिति आती है, हाई कोर्ट को दिशा निर्देश देती है, तो हमें उसका पालन करना चाहिए। आ, मैं ये प्रार्थना करना चाहूँगा अपने क्षेत्र के लोगों से कि अपनी छत के ऊपर वो अपना सूर्य भगवान को अर्घ दें, अपना वो बना लें, ताकि जो है अच्छी तरीके से वो पूजा करें। आ, बाकी भीड़ इकट्ठी ना हो, ताकि जो है जो इस समय कोरोना का महामारी फैल रही है, देखिए एक परिवार भी यदि ग्रसित होता है तो बहुत बड़ी परेशानी होती है। तो मैं सभी से प्रार्थना करना चाहूँगा इस मौके पर कि अपने घरों में रहें और अपने घर की छत पर जाकर पूजा करें, या अपने आसपास में जो है गिने चुने लोग इकट्ठे हों और वहाँ पे एक छोटा सा टैंक बनाकर अपने घर के आसपास में वहाँ पे पूजा कर लें जो है जिस तरीके की जैसे करें।
बिल्कुल सर। बिल्कुल। बिल्कुल, ये हमारे साथ में अवधेश कुमार अव-, अवधेश कुमार चौबे जी हैं।
एक वो।
ये झिलमिल वार्ड इनके, अ, इसके अध्यक्ष हैं। आम आदमी पार्टी से, अ, अध्यक्ष रहे हैं, अभी भी अध्यक्ष ही हैं। ऐसे में इनका साफ कहना है कि देखिए त्योहार है, महापर्व है, वो तो हमें मनाना ही है, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ज़रूर करना है। और केजरीवाल जी पूरे चिंतित हैं अपनी दिल्ली के लिए, कोई ना कोई हल ज़रूर निकलेगा। आप अपना ख्याल ज़रूर रखें और अपनों का ख्याल रखें।